Friends, इस वीडियो में हम क्लास थर्ड की English text book Santoor के चैप्टर नंबर वन Colours, जो कि unit one fun with friends का हिस्सा है, हम उस चैप्टर को स्टडी करने वाले हैं, उसके वोकेबलरी, उसके मीनिंग और उसी के साथ साथ उसके जो question answer हैं उसको देखने वाले हैं, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प रहेगी। ये टेक्स्ट बुक 2024 और 2025 में अभी NCERT द्वारा, CBSE द्वारा जो है इम्प्लीमेंट की गई है, नई टेक्स्ट बुक है। आइए शुरू करते हैं chapter number one Colours. Students, आप मेरे साथ पहले रिसाइट करेंगे chapter number one Colours. You have a few crayons. You have a few crayons, red, yellow and blue, green, purple and black. I have some too. Again repeat करेंगे आप। You have a few crayons, red, yellow and blue, green, purple and black. I have some too. Second stanza देखेंगे पोएट्री का। I need the red. बोलिए, I need the red and you need the black, and you need the black. If we share our crayons, if we share our crayons, we have a full pack, we have a full pack. चलिए अब पॉइंट को हम समझते हैं। Colours, यहाँ पर Colours के बारे में चैप्टर का नाम दिया गया है, लेकिन किस बारे में यहाँ पर कहा गया है वो हम देखते हैं। आप देख, यहाँ पर देख सकते हैं एक बॉय है और एक जो है वन गर्ल यहाँ पर है, और उन्हीं के साथ साथ यहाँ पर एक डॉग और एक स्पैरो जो है वो बैठी हुई है। आप देख सकते हैं बॉय के हाथ में एक बॉक्स है, इसमें कुछ Colours हैं। यहाँ पर भी सम Colours वो गर्ल के हैंड में हैं। फर्स्ट लाइन है you have a few crayons.
तो वो कह रही है, ये जो गर्ल है वो बॉय से बात कर रही है, कन्वर्सेशन कर रही है और बोल रही है you have a few crayons, कि बॉय आपके पास फ्यू crayons हैं, यानी फुल बॉक्स नहीं है, आपके पास कुछ crayons हैं। crayons मतलब हो गया कि ये जो कलर स्टिक्स हैं ये वैक्स से बनी हुई कलर स्टिक्स होती हैं। ये वैक्स से बनी हुई यानी मोम से बनी हुई कलर की स्टिक्स होती हैं, इन्हें crayons बोला जाता है। तो बॉय के पास कौन कौन से, ये लड़की के अनुसार जो है कौन कौन से crayons हैं? बॉय के पास है रेड, येलो और blue. Red, yellow, blue, green, purple and black. तो आप देख सकते हो कि बॉय के पास red, yellow, green, blue, purple और ब्लैक Colours हैं। अब हम यहां पे देख सकते हैं कि बॉय के पास कंप्लीट कलर ऑफ बॉक्स नहीं है, कुछ Colours जो है इस गर्ल के पास हैं। हो सकता है कि वो उसकी सिस्टर हो, उसकी फ्रेंड हो, और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि उन्हें पेपर है उनके पास में और उनको पेंटिंग ड्रॉ करनी है, पेंटिंग्स बनानी होंगी। तो बिकॉज बॉय के पास में पूरा कलर का बॉक्स नहीं है तो क्या करेंगे, आगे चलते हैं। गर्ल कह रही है बॉय से, I need the red, I need the red, यानी मेरे को बॉय आपका रेड कलर चाहिए, आपका रेड कलर चाहिए। And you need the black, मुझे आपका ग्रे कलर का, ब्लैक कलर का या दूसरा कोई कलर मुझे चाहिए और तुमको भी चाहिए। यानी कुछ Colours जो है वो गर्ल कह रही है कि मुझे चाहिए और कुछ Colours जो है वो बॉय को भी चाहिए। तो अब कैसे होगा, हमारे पास Colours कैसे आएंगे? तो यहां पे लाइन लिखी है उन्होंने, if we share our crayons. सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड जो है यहां पर दिया है इन्होंने शेयर, कि अगर ये बॉय और ये गर्ल एक दूसरे के साथ अपने Colours को शेयर कर लेते हैं, बॉय अपना बॉक्स के कलर गर्ल को दे देता है, शेयर कर लेता है, और गर्ल अपने कलर बॉय को दे देती है, तो इनके पास कंप्लीट बॉक्स हो जाएगा कलर का, और वो कोई भी पेंटिंग और ड्राइंग जो है वो स्केच कर सकते हैं, वो कलर को यूज कर सकते हैं। अगर वो ऐसा शेयर नहीं करेंगे तो अगर इनको कुछ Colours की जरूरत होगी तो वो पेंटिंग को ड्रॉ नहीं कर पाएंगे, और गर्ल को अगर नीड होगी Colours की तो वो भी पेंटिंग को पूरी तरीके से कंप्लीटली ड्रॉ नहीं कर पाएगी।
लास्ट लाइन है पोएम का, we have a full pack. अगर हम शेयर कर लेते हैं, गर्ल बोल रही है बॉय से कि अगर हम एक दूसरे के साथ Colours को, crayons को शेयर कर लेते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा, फुल पैक Colours का हो जाएगा। तो पोएम में हमें किसके बारे में बताया गया है, कौन सी क्वालिटी, शेयरिंग। हमें एक दूसरे के साथ शेयर करना चाहिए। शेयर करने से हमें हेल्प मिलती है, एक दूसरे का काम हमारा जो है टास्क जो है वो इजी हो जाता है। तो एक बार फिर से हम पोएम को देख लेते हैं। You have a few crayons. Girl बोल रही है, the girl speaking to the boy, क्या कह रही है girl, you have a few crayons, कि आपके पास कुछ crayons हैं। कौन से? Red, yellow and blue, green, purple and black. Six colours जो हैं वो बॉय के पास में हैं। I have some to, और हम देख सकते हैं कि गर्ल के पास में भी यहाँ पर कुछ सिक्स के अराउंड Colours यहाँ पर हैं। तो आप सभी जानते हैं कि एक बॉक्स में है जनरली हमें जो है ट्वेल्व Colours मिलते हैं। तो गर्ल के पास में भी कुछ हैं। The girl has some and the boy has some. तो आगे इन्होंने क्या कहा, I need the red. Girl बोल रही है कि मुझे आपका रेड कलर चाहिए और आपको मेरे से दूसरा डिफरेंट कलर जो है वो चाहिए। If we share our crayons, अगर हम एक दूसरे के साथ वन अनदर के साथ शेयर करते हैं, if we share our colours with each other, तो क्या होगा, we have a full pack. Both the boy and the girl will have a full pack. दोनों के पास में ही Colours का फुल पैक बन जाएगा। तो हमें शेयरिंग करना चाहिए। तो बच्चों ये था हमारा पहला पोएम Colours. अब हम इसके question answer जो है यहाँ पर करने वाले हैं। तो टेक्स्ट बुक का जो पहला एक्सरसाइज है ए, देखते हैं हम उसे। Answer the questions, write your answer in the given space. कि हमें इन क्वेश्चन का आंसर करना है और इनके आंसर को जो ये जगह हमें खाली दी गई है इस स्पेस के अंदर ही हमें इनको लिखना होगा। फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। How many children, how many children are there in the poem? Poem में कितने बच्चे हैं? तो पोम पढ़ते समय हमने देख लिया था कि यहाँ पर वन गर्ल है एंड वन बॉय है, तो टू हो गए। तो हमारा आंसर हो जाएगा there are two children in the poem.
सेकेंड क्वेश्चन देख लेते हैं। Why did the children want to share the crayons? Children जो है वो एक दूसरे के साथ crayons को शेयर क्यों करना चाहते हैं? कि गर्ल को कुछ Colours चाहिए और बॉय को भी कुछ Colours चाहिए। बॉय को जो चाहिए वो गर्ल के पास में है और गर्ल को जो Colours चाहिए वो किसके पास में है? बॉय के पास में है। तो हमारा आंसर हो जाएगा because each needed a colour that the other had, कि हर एक को उनमें से बॉय को भी और गर्ल को भी नीड है उन Colours की दैट द अदर हैड, जो दूसरे के पास में है। ए को ये कलर चाहिए और बी को ये वाले कलर चाहिए, तो दोनों को एक दूसरे के Colours चाहिए, तो इसीलिए उनको क्या करना होगा? शेयर करना होगा। Question number 3, how can the children in the poem have a full pack? एक पोम, इस पोम में चिल्ड्रन के पास कैसे फुल पैक होगा? तो पोम में आया ना बार बार कि if we share our crayons we have a full pack. अगर हम शेयर करते हैं हमारे crayons तो हमारे पास एक फुल पैक होगा। तो by sharing their crayons, by sharing their crayons they can have a full pack. अगर वो शेयर करते हैं crayons को तो उनके पास हो जाएगा एक पूरा पैक। तो ये हमारे 3 क्वेश्चंस थे फर्स्ट एक्सरसाइज के। सेकंड एक्सरसाइज सिर्फ थिंक एंड से के बारे में, इसको भी हम देखेंगे, लेकिन आगे की एक्सरसाइज जो है वो हमें रिटर्न में करनी है, तो हम उनको पहले देख लेते हैं। तो हमारी यहाँ पर जो फोर्थ एक्सरसाइज है इसमें हमें पूछा गया है rearrange the letters to find the hidden colour. Hidden जो छुपा हुआ कलर है उसे हमें यहाँ पर पता लगाना है। तो आप पहला जो लेट वर्ड है ए, उसे देखिए, L E B U, L E B U, L E B U, blue. तो हमारा कलर हो जाएगा यहाँ पर B L U E, blue. Second हम देखते हैं यहाँ पर L Y L E W O, yellow. Okay, तो हमारा हो गया yellow, Y E L L O W. Okay, R E N G, R E N E G, green. तो हमारा आंसर हो जाता है यहाँ पर ग्रीन।
नेक्स्ट चलते हैं हम यहाँ पर R U P P L, rupple, rupple नहीं purple, P U R P L E, purple. तो नेक्स्ट हमारा क्या हो जाएगा? N R O B W, brown. तो कलर है हमारा B R O W N, brown. तो पहला हमारा हो गया blue, yellow, green, purple and brown. ये हमारी एक्सरसाइज हो जाती है एक्सरसाइज नंबर 4। नेक्स्ट हम चलते हैं यहाँ पर। तो इसमें है से अलाउड, हमें जो है आ, इनको प्रोनाउंस करना है। तो प्रोनाउंस करने वाले एक्सरसाइज हम लेटर ऑन करेंगे, पहले हम यहाँ पर जो रिटन एक्सरसाइज है उसे कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज है words used to show actions और कॉल्ड एक्शन वर्ड्स, यानी जो वर्ड्स जो हैं वो किसी एक्शन के बारे में आपको बताते हैं, उन्हें एक्शन वर्ड्स कहते हैं। जैसे L A U G H, laugh. Laugh यानी हम लाफिंग कर रहे हैं, हंस रहे हैं। हंसना एक एक्शन है, एक वर्क है, एक टास्क है, एक काम है, तो इसलिए इन्हें एक्शन वर्ड्स कहा जाता है। तो क्वेश्चन क्या है हमारा? Read the words given below. जो नीचे वर्ड्स दिए गए हैं हमें इन्हें पढ़ना है। सर्कल द एक्शन वर्ड्स, और जो भी एक्शन वर्ड्स हैं उन्हें सर्कल करना है। तो हम बिगिन करते हैं पहले वर्ड से, कैरेट, गाजर। ये तो एक्शन वर्ड नहीं है, ये नाउन है। Laugh, L A U G H, laugh, laugh हंसना एक एक्शन वर्ड है। सेकंड हमारा है dance, D A N C, dance. Dance भी जो है एक एक्शन है, तो डांस को सर्कल कर दिया। Leg, no. Eat, yes, eat जो है एक एक्शन है। क्राई, चिल्लाना, ये भी एक एक्शन हो गया। स्विम, स्विमिंग करना, तैरना भी एक एक्शन है। Potato, no. Sleep, yes, sleep is an action, very important action. Play, yes, play is action, play जो है वो एक एक्शन है। Sun, no, sun is action नहीं है। डिग, यस, खोदना, हम किसी भी चीज को डिग करते हैं तो वो एक्शन है। जंप, यस, जंप भी एक्शन है। रन, यस, रन भी एक एक्शन है। बुक, यहाँ पर वैसे तो बुक भी एक एक्शन होता है, लेकिन हमें यहाँ पर इसको एक्शन के रूप में नहीं लेना है। फिश, फेस भी एक्शन होता है क्योंकि देखिए बुक यानी होता है किसी भी चीज को बुक कर लेना, बुकड, आप टिकट बुक करते हैं वगैरह वगैरह। लेकिन यहाँ पर क्लास थर्ड के लिए ये बुक और ये जो फेस वर्ड है ये भी, इसका भी एक एक्शन होता है। फेस यानी आप किसी को सामना करते हैं, परेशानी का सामना, किसी को दुश्मन का सामना, लेकिन हम यहाँ पर इसे मेंशन नहीं करेंगे। राइट, ये भी एक एक्शन है। कैट, नो, एक्शन नहीं है। स्माइल, यस, स्माइल और पुश, धक्का देना भी एक एक्शन है यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे हो गए action words laugh, dance, eat, cry, swim, sleep, play, dig, jump, run, write, smile, push. Next हमारा जो टास्क है वो है find the action word in the grid below. हमें ये यहाँ पर ग्रिड दी गई है अल्फाबेटिक्स की और हमें इसमें से फाइंड आउट करना है एक्शन वर्ड्स। अब यहाँ पे हमारा पहला जो वर्ड है वो है walk. First word is walk और हमें एक एग्जाम्पल यहाँ पर उन्होंने दिया है कि वॉक को हमें जो है वो सर्कल करना है, उसे फाइंड आउट करना है। तो एक एक वर्ड को हम यहाँ देखने वाले हैं। हम यहाँ पर आपको ट्रिक समझाएंगे, उस ट्रिक से आप इजीली उसको कर पाएंगे। जैसे यहाँ पर हमारा सेकंड वर्ड है यॉन, तो हमें पूरा वर्ड नहीं फाइंड करना है, सिर्फ वाई को फाइंड आउट करने की ट्राई करनी है। तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे फर्स्ट लेटर से और वाई को सर्च करेंगे। वाई मिल गया। हो सकता है हमें मल्टीपल टाइम्स जो है वाई मिल जाए, जैसे यहाँ पे वाई है, वाई है, तो उनको हम बाद में देखेंगे, पहले हम वाई को देखेंगे। वाई को देखने के बाद तो आपको इसके जो अराउंड वर्ड्स हैं उन सभी को आपको देखना है एक एक करके। देखिए ए तो इधर नहीं है, no no no, yes, A W और एन, तो हमारा हो गया वाई ए डब्ल्यू और एन, यान। गुड। सेकंड हमारा, थर्ड हमारा है पावर, उड़ेलना, पावर। किसी भी लिक्विड को हम जब डालते हैं तो उसे पावर बोलते हैं। Okay, P, no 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 नहीं है, P S O U R, power. तो ये हमारा हो गया P O U R, power. Next चलते हैं कॉफ। तो सी को फाइंड आउट हम करते हैं यहाँ पर, नो सी नहीं है, C no no yes C, फिर है O U G H, cough.
तो हमने फाइंड आउट कर लिया कफ, खांसते हैं हम तो कफ बोलते हैं। गिव, ओके, हम फाइंड आउट करेंगे G, no G, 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 yes G, okay, I नहीं है, ये रहा आई वी ई, गिव। हम किसी को भी गिव देते हैं, एक दूसरे को चीजें, गिव। अब है सी, एश ढूंढेंगे हम, no no no, yes S, but E जो है वो वन ई है और नेक्स्ट वर्ड नहीं, ये लेटर नहीं है यहाँ पर, तो छोड़ देंगे हम इसे। एस ई ई सी, देखना तो वर्ड हो गया हमारा सी। ओपन, ओ, ओके, ओ है, पी भी है लेकिन आगे वर्ड नहीं है, चारों तरफ हमने देख लिया नहीं है, छोड़ दिया। नेक्स्ट ओ, ये रहा O, okay, P E N, open, तो हमारा हो जाता है अगला वर्ड ओपन। नेक्स्ट वर्ड जो है हमारा है हेल्प। एच हम सर्च करेंगे, एच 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 मिल गया, ई नो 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 छोड़ दे। तो नेक्स्ट हम एच फाइंड आउट करते हैं, H H H, no no, okay, मिल गया हमें H E L P, help. तो हमने सर्कल कर दिया हेल्प को भी। तो ये हमारी सेकंड एक्सरसाइज यहाँ बी हो। इसके बाद हमें यहाँ पर इन्होंने कहा है there are 26 letters in the English alphabet, they are, तो 26 अल्फाबेट लेटर्स दिए गए हैं और इनके साथ यहाँ पर इन्होंने कुछ वर्ड्स दिए गए हैं। देखते हैं नेक्स्ट कोई एक्सरसाइज जो है जो हमें लिखना है उसमें, तो वो हम देख लेते हैं। ओके, यहाँ पे हमें क्वेश्चन दिया गया है let us arrange some words in alphabetical order, कि हमें यहाँ पर फ्रूट्स के नाम इन्होंने दिए हैं। चेरी जो सी से शुरू होता है, एप्पल ए से शुरू होता है, ग्रेप्स जी से शुरू होता है एंड बनाना बी से, और ऑरेंज ओ से बिगिनिंग हो रही है इसकी। हमसे पूछा है now arrange these words in alphabetical order. हमें इन वर्ड्स को ऐसे सेट करना है, ऐसे अरेंज करना है कि पहले जो वर्ड आए वो आए जिसकी बिगिनिंग ए से हो, फिर बी से हो और सी से हो। इस तरीके से हमें इनको अरेंज करना है। Look at the first letter of each word. हमें हर वर्ड के फर्स्ट लेटर को देखना है। Put them in order of alphabet. हमें अल्फाबेट के ऑर्डर में डालना है। Write down the word that begin with A and B next. तो इन्होंने हमें यहाँ पर समझा दिया है कि जो एप्पल है वो ए से शुरू होता है तो हमने उसे फर्स्ट नंबर पे रखा। उसके बाद ए के बाद बी नेक्स्ट होता है तो बनाना जो है वो यहाँ पर फोर नंबर पे था, लेकिन हमें अल्फाबेटिकली रखना है तो वो टू नंबर पे। ए के बाद बी आता है, बी के बाद आता है सी, तो सी को रखा गया थर्ड नंबर के पास। फिर ई एफ नहीं है, फिर जी है डायरेक्ट, तो जी को इन्होंने रखा है फोर्थ नंबर पे, और लास्ट में जो बच गया है ओ, वो उसके उसे फिफ्थ नंबर पे रखा है। अब हमें क्वेश्चन उन्होंने दिया है कि now write these colours in alphabetical order. हमें Colours दिए हैं येलो, ब्लू, पर्पल, ग्रीन और रेड। इन्हें हमें लिखना है ताकि जो वर्ड है वो अल्फाबेटिक ऑर्डर के अंदर जो है वो यहाँ पर हमारे सामने आए, ए, बी और सी। तो हमें फाइंड आउट करना है कोई कलर ए से है, नो। और हमें हेल्प के लिए यहाँ पर क्लू इन्होंने दिया है कि बी से शुरू होता है हमारा कलर ब्लू, तो ये रहा, तो हमारा फर्स्ट नंबर पर आ जाएगा हमारा कलर ब्लू, फर्स्ट नंबर पे आ जाएगा। सेकंड, तो सेकंड इन्होंने ग्रीन दिया है, ओके, तो हमारा कलर ग्रीन वो आ जाएगा सेकंड नंबर पे। फिर थर्ड इन्होंने पर्पल दिया है, तो पर्पल हमारा आ जाएगा थर्ड प्लेस पे। फोर्थ प्लेस पे है रेड, तो रेड आ जाएगा हमारा फोर्थ प्लेस पे। और फिफ्थ प्लेस पे हमें दिया हुआ है ऑरेंज, तो ऑरेंज जो है वो हमारे पास येलो है, यहाँ पर येलो, तो येलो कलर को हम यहाँ पर लिखने वाले हैं। ये आ गया हमारा फिफ्थ नंबर पे। तो ये हमारी एक्सरसाइज थी Colours की, अल्फ़ाबेटिक ऑर्डर्स की। इसके बाद हमें नेक्स्ट एक्सरसाइज जो दी गई है वो मैच करने से रिलेटेड दी गई है। You all have friends, don't you? Like you words also have friends. Words के भी फ्रेंड्स होते हैं, आपके फ्रेंड्स होते हैं। Look at these words, हमें इन वर्ड्स को देखना है। Match each word with its friend word, इसे इसके दोस्त के साथ हमें मैच करवाना है। Write the new words in space given, और जो नया वर्ड इनसे बनता है उसे हमें यहां पर लिखना होगा। The picture will clue help you. The picture clue, ये हमें जो पिक्चर दी गई है वो आपकी हेल्प करेगी। One has been done, one has been done, हमें एक दिया गया, जैसे देखिए रेन, और रेन से जो इसका फ्रेंड है वो है बो, तो रेन से बन गया रेनबो, और हमें उसे यहाँ पर राइट डाउन करना है। तो नेक्स्ट हमें सर्च करना है सेकंड वर्ड ब्लू। तो ब्लू से रिलेटेड जो है वो हमें यहाँ पर देखना है कि blue paper, blue ball, blue worm और ब्लूबेरी। तो हमें मिल गया कि ब्लू जो है वो मिक्स मिलता है जाकर के किससे, बेरी से, और वर्ड बनता है हमारा यहाँ पर ब्लूबेरी। तो ब्लू Berry, blueberry. Next हम देखेंगे न्यूज़। तो न्यूज़ हम बिगिन करेंगे न्यूज़ पेपर। यस राइट, न्यूज़ से बनता है न्यूज़ पेपर, तो हमें यहाँ पर लिखना होगा newspaper, news paper, newspaper. Next हमारा जो है बास्केट, तो हो गया बास्केट से बनता है बास्केटबॉल और हमारा वर्ड बन जाएगा बास्केटबॉल, बास्केट बॉल, बास्केटबॉल। अब हमारा यहाँ पर रिमेनिंग है अर्थ और वॉर्म। अर्थ में रहने वाला वॉर्म यानी कीड़ा, अर्थवॉर्म, ये रहा अर्थवॉर्म, तो हम लिख देंगे earthworm, earthworm, earthworm. Okay, तो पहला वर्ड बना newspaper, second basketball, third rainbow, fourth earthworm और फिफ्थ बना ब्लूबेरी। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पर हमारे पास ये होगी हमारी रिटन एक्सरसाइज। अब हम हमारी जो स्पीकिंग एक्सरसाइज है उन्हें यहाँ पर इस बिगिनिंग से करने वाले हैं। Think and say. The children in the poem share their crayons. इस पोएम में चिल्ड्रन ने क्या शेयर किया है? क्रेयॉन शेयर किए हैं। Do you share anything with your friends? बच्चों, क्या आप भी अपने फ्रेंड्स के साथ कुछ शेयर करते हैं? Yes. What do you share? क्या शेयर करते हो? आप लंच शेयर करते हो, जो आपके ज्योमेट्री बॉक्स को शेयर करते हो, आप अपनी बुक्स को, नोटबुक्स को क्या शेयर करते हो, वो आपको बताना होगा। सेकंड है, you have only green, blue and red crayons. Talk in pairs what you want to draw. आप ग्रीन कलर, ब्लू कलर और रेड क्रेयॉन से क्या ड्रॉ कर सकते हो? सिर्फ आपके पास थ्री कलर्स हैं, आप क्या ड्रॉ करना चाहोगे? Next, now you have blue, green, red, yellow, brown and orange crayon. What can you draw? Draw here. आपको यहाँ पे ड्राइंग बनानी है। किन कलर से? Blue, green, red, yellow, brown and orange colour से आपको यहाँ पर ड्रॉ करना है, पेंटिंग बनानी है जिनमें इन सभी कलर्स का यूज होता हो। चलिए नेक्स्ट एक्सरसाइज हम देख लेते हैं। यहाँ पर से अलाउड, हमें अलाउड जोर से इनको बोलना है। This is a green, green crayons, green crayons. The word green begin with grow.
जो ग्रीन वर्ड है उसकी बिगिनिंग होती है ग्र। The word crayons begin with cr. तो crayons की जो बिगिनिंग है वो हो रही है क्र, ग्र। Now say these words aloud. हमें इन वर्ड्स को अब आप मेरे साथ साथ बोलेंगे। पहला जो वर्ड्स हैं वो ग्रे से स्टार्ट हो रहे हैं, तो हम बोलेंगे green, grey, grass, grapes, grandmother. फिर सी आर से crayons, crab, crayon, crow, cradle, draw, draw, drum, dress, drop, dragon, pr, prince, princess, prize, prey, present. Okay, next exercise में चलते हैं हम यहाँ पर। ओ, बहुत ही ज़्यादा फनी एक्सरसाइज है बच्चों ये। Here is a fun task for you. आपके पास यहाँ पर एक फनी टास्क है, आपको एक फनी जॉब यहाँ पर दिया गया है। लुक एट द वर्ड्स, हमें इन वर्ड्स को यहाँ पर देखना है। Read out the colour but not the words. यहाँ पे आपको दिख रहा है वो येलो, लेकिन हमें इसे येलो नहीं पढ़ना है, इसका जो कलर है फ्रेंड्स, इसका जो कलर है वो पढ़ना है। तो बताइए इसका क्या कलर है? तो कलर है इसका ग्रीन, तो हमें इसे ग्रीन पढ़ना है, इसे येलो नहीं पढ़ना है, हमें रीड नहीं करना है। The word yellow is written in green, green colour. Yellow word जो है वो ग्रीन कलर में राइट किया हुआ है। So you should read yellow. आपको येलो को कैसे पढ़ना है? Green. Instead of yellow for the first word. हमें फर्स्ट वर्ड को येलो के रूप में नहीं पढ़ना है, वो ग्रीन के रूप में पढ़ना है। तो आइए शुरू करते हैं एक्सरसाइज को। बी एल यू ई, अब ब्लू नहीं पढ़ना है, कलर क्या है इसका? रेड। ऑरेंज, नो ऑरेंज नहीं, इसका कलर क्या है? Blue. Yellow, blue, purple, red, black, red, no, green, black, purple, red. फिर से रिपीट करेंगे, green, red, blue, yellow, Blue, purple, red, black, green, black, purple, red. Fun exercise है ना? चलिए नेक्स्ट एक्सरसाइज। 26 जो लेटर्स हैं उनसे हमें बिगनिंग होने वाले, शुरू होने वाले 26 सेंटेंस यहाँ पर दिए गए हैं। चलिए अल्फ़ाबेट के 26 सेंटेंस हम लर्न करते हैं, देखते हैं। Anu eats an apple. Repeat कीजिए मेरे साथ, अनु ईट्स एन एप्पल। तो अनु और एप्पल दोनों किससे शुरू हुआ दोस्तों? ए से। P, Bashu has a bat and a ball. तो बी से बिगिनिंग होने वाले थ्री वर्ड्स हो गए हमारे पास में। C, Chandu likes cabbage and carrots. Cabbage and carrots. तो हमारे पास यहाँ पर हो गए चंदू, कैबेज, कैरेट। सी से बिगिन होने वाले three words. D, Dinesh dances day and night. तो हमारे पास डी से शुरू होने वाले थ्री वर्ड्स यहाँ पर हो गए। E, Esha enjoys an elephant ride. Esha enjoys an elephant ride. Three words. F, Fayaz feeds a fish. हमारे पास कितने वर्ड हो गए एफ से? Three word. G, Govind goes to get guavas. Four words. G से स्टार्ट हो रहे हैं। H, Hari helps Hemant. Hari ने हेमंत को हेल्प किया। Three words. I, I like ice cream. तो आई और ice cream, two words. J, Jack just jumps down. Three words. K, Kavita keeps the kittens on her knees. Kavita अपने किटन्स को नीज पर रखती है। तो हमारे पास कितने वर्ड्स हो गए के से? Four words. L, Lata loves lemonade. Lata को लेमोनेड पसंद है। कितने words? Three words. M, Madhav mixes milk and mango pulp. तो हमारे पास वर्ड कितने हो गए? One two three four, four word हो गए हमारे पास में। माधव मैंगो और मिल्क को मिक्स कर रहा है। N Navneet writes his name on new notebooks. Navneet writes his name on new notebooks. 4. O. Om opens a box of oranges. तो 3 words. P. Prema puts a pencil in her pocket. Prema puts pencil pocket. 4 words P से. Q. Queue up quietly. तो Q और quietly 2 words Q से हो गए। R. Radha rolls red ribbon. Radha rolls the red ribbon. हमारे पास हो गए 4 words. S. 6 sparrows sit on a sack. एक सैक के ऊपर एक बोरे पर 6 स्पैरोज बैठे हुए हैं, तो 1 2 3 और 4, 4 words. T. The teacher tells a tale. 4 words. U. Usha uses an umbrella. 3 words. V. Vishnu visits a village in a van. 4 words. W. We see a watchman near the white wall. We see a watchman near the white wall. 4. X. X is the last letter in ox, fox and box. X से रिलेटेड जो वर्ड हैं वो यहाँ पर हमें खुद X एक लेटर है, फिर हमें यहाँ पर मिल रहा है ox, fox and box. Y. Yashmin and Yana are friends. 2. और लास्ट जो वर्ड है Z, zebra graze in zoo. तो हमें Z से शुरू होने वाले 3 वर्ड्स यहाँ पर मिल गए हैं। तो ये हमारी एक्सरसाइज हो गई है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हमारा जो पहला चैप्टर है यहाँ चैप्टर Colours यहाँ पर पूरा होता है। उम्मीद है आपको ये हेल्प करेगा question answer में, स्टडी करने में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और नेक्स्ट चैप्टर्स के भी वीडियो ऐसे ही आपको चाहिए तो चैनल को जो है आप सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट करना नहीं भूलें कि और क्या ऐड किया जा सकता है। Thank you very much.